भरतपुर में नवयुवक मंडल द्वारा गांव मोरोली कला में भरतपुर विधानसभा स्तरीय ग्रामीण टी टेन क्रिकेट प्रतियोगिता का शुभारंभ हुआ। इस प्रतियोगिता के मुख्य अतिथि भाजपा नेता यश अग्रवाल थे। वहीं अध्यक्षता पंचायत समिति सदस्य राजेश जाटव एवं गौरव बंसल ने की। प्रतियोगिता का पहला मैच मोरोली कला एवं मोरोली खुर्द के मध्य खेला गया। इस मौके पर भाजपा नेता यश अग्रवाल ने कहा कि भरतपुर के युवाओं में खेलकूद के प्रति कौशल एवं क्षमता की कोई कमी नहीं है। युवाओं का खेलकूद में हमेशा सराहनीय योगदान रहा है। इस प्रतियोगिता में दो दर्जन से अधिक गांव की क्रिकेट टीम ने भाग ले रही है।
सभी हमारे आदरणीय बुजुर्ग और मोरोली कला और मोरोली खुर्द की समस्त सरदारी, मैं तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने आज अपने ग्रामीण क्षेत्र में जो आप एक खेल प्रतियोगिता करा रहे हैं, क्रिकेट करा रहे हैं, उसके लिए मुझे एक मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया। मैं इस अवसर पे आप सभी बच्चों को एक बात कहना चाहूँगा। मैं जिस पृष्ठभूमि में अभी आया हूँ, जिसको आप लोग राजनीति कहते हैं, मैं जनसेवा कहता हूँ, उसका शुभारंभ मुझे नहीं पता था ठाकुर जी ने वो खेलो इंडिया क्यों कराया, वो विषय हमारे पास क्यों आया, आप लोगों के संग मेरा इतना घनिष्ठ जुड़ाव कैसे हुआ, क्यों हुआ। लेकिन एक बात मैंने वहां जरूर समझी कि जितने भी युवा भरतपुर के हैं उनके अंदर कौशल की और क्षमताओं की कोई कमी नहीं, पर उनको सही मंच नहीं मिला था। एक जमाना ऐसा था कि भरतपुर के दस में से आठ बच्चे, सात बच्चे किसी ना किसी खेल में अग्रिम पंक्तियों में खड़े मिलते थे। कुश्ती का गढ़ रहा हमारा भरतपुर, कबड्डी, कुश्ती जैसे जमीनी स्तर से जुड़े हुए गेम किसी जमाने में भरतपुर का शौर्य बढ़ाया करते थे। कुछ ये मोबाइलों ने हमें जमीनी गेमों से दूर कर दिया, कुछ परिस्थितियों ने कर दिया, लेकिन बहरहाल फिर भी आज भी वो जज्बा, क्योंकि वो डी एन ए की बात है, खेलने के लिए हमें मंच मिलता है, हमें मैदान मिलते हैं नहीं मिलते, ये अलग विषय है, बट हमारी रगों में जो जो भरतपुर का जो पानी, हम कहें भरतपुर का जो डी एन ए है, उसमें हर बच्चे के अंदर खेलने कूदने की अलग अलग सक्षमताएं।